दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अपनी YouTube video में i button kaise lagaye और i button क्या होता है और इसका बेनिफिट क्या है। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं कि i button क्या होता है। तो जब भी आप YouTube पर कोई भी वीडियो देखते हो तो आपको उस वीडियो में यहाँ पर इस तरह से एक ब्लैक कलर की पट्टी दिखाई देती होगी, तो इसी को i button बोलते हैं। और जब आप इस पर क्लिक करते हो तो आपको यहाँ पर नीचे वो वीडियो दिखाई देती है जो i button में ऐड की गई है। तो इस तरह से आप अपनी YouTube video में i button लगाकर अपनी वीडियो पर व्यूज़ को इंक्रीज कर सकते हो। और दोस्तों इसका बेनिफिट ये है कि अगर आपने किसी टॉपिक पर वीडियो बनाई है और आपने उस टॉपिक से रिलेटेड अपने यूट्यूब चैनल पर कुछ और वीडियो बनाई हुई है तो आप उन वीडियो को i button में ऐड करके उन पर व्यूज़ इंक्रीज कर सकते हो। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि अपनी यूट्यूब वीडियो में i button kaise lagaye. तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो इसके लिए आपको करना क्या है, आपको सबसे पहले क्रोम ब्राउज़र में अपना यूट्यूब चैनल ओपन कर लेना है। तो क्रोम ब्राउज़र में यूट्यूब चैनल ओपन करने के लिए आपको सबसे पहले क्रोम ब्राउज़र में जाना है और क्रोम ब्राउज़र में जाने के बाद आपको यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च करना है studio dot YouTube dot com. तो चलिए मैं यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ। तो दोस्तों आपको इतना लिख के इसको सर्च कर देना है और इसको सर्च करने के बाद आपका यूट्यूब चैनल आपके क्रोम ब्राउज़र में ओपन हो जाएगा। तो चलिए मैं इसको सर्च कर लेता हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरा यूट्यूब चैनल क्रोम ब्राउज़र में ओपन हो चुका है। और इसके बाद आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर वीडियो वाला ऑप्शन दिखाई देगा, आपको वीडियो वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। और इस पर क्लिक करने के बाद आपने अपने यूट्यूब चैनल पर जितनी भी वीडियो अपलोड की है तो वो सभी वीडियो आपको यहाँ पर दिखाई देगी। तो सबसे पहले आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है कि आप अपनी किस वीडियो में i button लगाना चाहते हैं। जैसे मैं अपने इस वीडियो में i button लगाना चाहता हूँ तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा और आपको यहाँ पर I card वाला ऑप्शन दिखाई देगा। तो चलिए मैं आपको यहाँ पर जूम करके दिखा देता हूँ। तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। और इसके बाद आपके सामने इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा और आपको यहाँ पर अपनी वीडियो दिखाई देगी। तो आप यहीं से अपनी यूट्यूब वीडियो में i button लगा सकते हो। तो i button लगाना कैसे है, आपको सबसे पहले यहाँ से टाइमिंग सिलेक्ट कर लेनी है कि आप अपनी वीडियो में कितने मिनट या फिर कितने सेकंड पर i button ऐड करना चाहते हैं। जैसे मैं अपनी वीडियो में एक मिनट पर i button ऐड करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पर एक मिनट की टाइमिंग सिलेक्ट कर लेता हूँ। और इसके बाद आपको यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन दिखाई देंगे, वीडियो, प्लेलिस्ट, चैनल और लिंक। तो आप अपनी वीडियो के i button में प्लेलिस्ट भी ऐड कर सकते हो, अपने चैनल का लिंक भी ऐड कर सकते हो और अपनी वीडियो का लिंक भी ऐड कर सकते हो और डायरेक्ट अपनी वीडियो को भी लगा सकते हो। तो i button में वीडियो लगाने के लिए आपको करना क्या है, आपको वीडियो वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर अपने यूट्यूब चैनल की सभी वीडियो दिखाई देगी। तो आप जिस भी वीडियो को i button में लगाना चाहते हैं तो आपको यहाँ से उस वीडियो को सिलेक्ट कर लेना है। जैसे मैं इस वीडियो को i button में लगाना चाहता हूँ तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर i button ऐड हो चुका है। तो आप अपनी यूट्यूब वीडियो में पाँच i button लगा सकते हो। तो इसमें दूसरा i button लगाने के लिए आपको फिर से टाइमिंग सिलेक्ट कर लेनी है। जैसे मैं दूसरा i button दो मिनट पे लगाना चाहता हूँ तो मैं यहाँ से दो मिनट की टाइमिंग सिलेक्ट कर लेता हूँ।
और इसके बाद आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर कार्ड वाला ऑप्शन दिखाई देगा, आपको कार्ड पे क्लिक कर देना है। और कार्ड पे क्लिक करने के बाद आपको वीडियो में जाना है और वीडियो में जाने के बाद आपको यहाँ से फिर से कोई भी वीडियो सिलेक्ट कर लेनी है। तो चलिए मैं यहाँ से कोई भी वीडियो सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरी दूसरी वीडियो भी i button में ऐड हो चुकी है। तो i button लगाने के बाद आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर सेव वाला ऑप्शन दिखाई देगा, आपको सेव पे क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं सेव पे क्लिक कर देता हूँ। और सेव पे क्लिक करने के बाद आपने जिस भी वीडियो को i button में लगाया है तो वो वीडियो i button में ऐड हो जाएगी। और जब कोई यूट्यूब पर आपकी वीडियो देखेगा तो आपने जिस भी टाइमिंग पर अपनी वीडियो में i button लगाया है तो उस टाइमिंग पर उसको इस तरह से i button वाला नोटिफिकेशन दिखाई देगा। तो दोस्तों आप भी इसी तरह से अपनी यूट्यूब वीडियो में i button लगा सकते हो और अपनी यूट्यूब वीडियो पर व्यूज़ को इंक्रीज कर सकते हो। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना।